Hello twelvethians, welcome to Early Birds class, सफलता की क्लास। अगर कुछ कर दिखाने का है जुनून तो भूल जाना चैन और सुकून। Invitation बोले तो निमंत्रण पत्र, जिसके द्वारा हम किसी इवेंट या स्पेशल ओकेजन्स जैसे birthday celebration, wedding ceremony, house warming ceremony, inauguration of shop, annual sports day, annual day celebration आदि पर गेस्ट को इनवाइट करते हैं या उनके invitation दिए जाने पर गेस्ट बनकर जाते हैं। दो तरह के invitation लिए या दिए जाते हैं, formal invitation, informal invitation. Formal invitation दो तरीके से डिज़ाइन किए जाते हैं, कार्ड फॉर्म में या लेटर फॉर्म में। कार्ड फॉर्म में अगर किसी इवेंट को बड़े स्केल पर आपको सेलिब्रेट करना है, तब वहाँ नंबर ऑफ पीपल को इनवाइट करने के लिए कार्ड फॉर्म में invitation डिज़ाइन किया जाता है, जैसे marriage ceremony, annual sports day, जहाँ बहुत सारे लोगों को हम इनवाइट करते हैं, वहाँ हम एक कार्ड को प्रिंट करते हैं, उसका डिज़ाइन किया जाता है। सेकेंड थिंग, सपोज स्कूल में एनुअल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेशन है, उसमें एक चीफ गेस्ट को इनवाइट करना है, तो उन चीफ गेस्ट को इनवाइट करने के लिए हम लेटर फॉर्म में फॉर्मल invitation डिज़ाइन करते हैं। इट मीन्स इंडिविजुअल के लिए लेटर फॉर्म में और a large number of people के लिए यस कार्ड फॉर्म में। बात करता हूँ इनफॉर्मल invitation की। Informal invitation only letter form में डिज़ाइन किए जाते हैं। सपोज़ आपका कोई फैमिली फंक्शन है, बर्थडे सेलिब्रेशन है, उसमें आपको कुछ सेलेक्टेड पीपल्स को ही इनवाइट करना है, तो वहाँ हमारे लेटर फॉर्म में ही invitation डिज़ाइन करने से काम बन जाता है। Got it? Invitation के क्वेश्चन को 4 मार्क्स का वेटेज दिया गया है। 1 मार्क में फॉर्मेट, 2 मार्क्स में कंटेंट और 1 मार्क में accuracy of grammar and spellings को इवेल्युएट किया जाएगा। क्वेश्चन को सिंसियरली पढ़कर और समझकर यह डिसाइड करना होगा कि हमें invitation कार्ड फॉर्म में डिज़ाइन करना है या लेटर फॉर्म में डिज़ाइन करना है। क्वेश्चन को पढ़ते ही समझ आ जाएगा कि यह जो क्वेश्चन है इसमें हमें मिसेस और मिस्टर राज भारद्वाज हैं जिनके बेटे की मैरिज का कार्ड डिज़ाइन करना है। It means a large number of people को इनवाइट करना है। इट मीन्स कार्ड फॉर्म में invitation डिज़ाइन किया जाएगा। कार्ड फॉर्म में invitation कैसे डिज़ाइन करते हैं उसके फॉर्मेट के अकॉर्डिंग समझते हैं। कार्ड फॉर्म में as per format W H family what, who, when, at what time, where आदि क्वेश्चंस का आंसर देते हुए Invitation कैसे डिज़ाइन किया जाता है स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। बहुत इजी होता है। सबसे पहले नेम ऑफ द होस्ट और ऑर्गेनाइज़र सेंटर में मेंशन किया जाता है। एज पर क्वेश्चन हमारी इवेंट मैरिज है, उसके जो ऑर्गेनाइज़र या होस्ट हैं वो मिसेज एंड मिस्टर भारद्वाज हैं, हमने मेंशन किया। Afterwards request the pleasure of your company on the auspicious occasion of the, इसे हम कहते हैं स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन। स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन में जो इवेंट के ऑर्गेनाइज़र या होस्ट हैं उनके द्वारा अपने इनवाइटीज़, इनवाइटीज़ बोले तो गेस्ट को एक पोलाइट रिक्वेस्ट सेंड की जाती है, उनके यहाँ पर यह सेलिब्रेशन ऑर्गेनाइज़ किया गया है, इसमें आप भी अपनी कंपनी दें। Afterwards name of the event, जो भी हमारी इवेंट है उसको यहाँ मेंशन करना होता है, थोड़ा सा डार्क कर देते हैं। और इवेंट को कैसे कंफर्म किया जाता है, जो हमारे वर्ड क्वेश्चन का आंसर दे दे वो हमारी इवेंट होती है। So what is the event, marriage हमने यहाँ मेंशन किया। ऑफ दियर सन प्रीत, भाई प्रीत, क्योंकि प्रीत के लिए ही ये सेलिब्रेशन किया जा रहा है। सो प्रीत हमारे डब्ल्यू एच ओ हूँ क्वेश्चन का आंसर देते हैं, सो उनको यहाँ ऑनरी बोला जाता है, हमने मेंशन किया। प्रीत के नीचे उनके पेरेंट्स का नेम मेंशन किया गया है, उनकी शादी कनुप्रिया से हो रही है विद कनुप्रिया, फिर कनुप्रिया के पेरेंट्स का नेम मेंशन किया गया है। इवेंट्स की जो अदर डिटेल्स होती हैं वो हमें यहाँ मेंशन करनी होती हैं। D T V, date time venue और डब्ल्यू एच फैमिली के क्वेश्चन का भी आंसर दिया जा रहा है। When, at what time, where. So on twentieth April at eight P M at Moon Garden Varanasi. इस तरह से हमारा यहाँ कंटेंट कंप्लीट हो जाता है। नाउ लेफ्ट हैंड पर R S V P, R S V P का मीनिंग होता है response service of visual presentation. इसका मीनिंग होता है जब हम किसी को इनवाइट करते हैं उनकी भी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो हमें एक्सेप्ट कर रहे हैं हमारे इनविटेशन को या रिफ्यूज़ कर रहे हैं, उनको भी एक रिप्लाई करना होता है। नेक्स्ट वीडियो में इनविटेशन के रिप्लाईज को भी सीखेंगे। Now afterwards Raj Bhardwaj, name of the host, जो हमारे होस्ट हैं उनका नेम मेंशन किया जाता है, उनका एड्रेस मेंशन किया जाता है, 25 Kanha Kunj Varanasi and phone number. Phone number complete नहीं मेंशन करना है, nine eight three seven cross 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 और राइट हैंड पर with best compliments and regards. इस तरह से हमारा कार्ड फॉर्म में इनविटेशन डिज़ाइन हो जाता है। डिज़ाइन करने के बाद इसको बॉक्स में बंद करना नहीं भूलना है। कुछ और बातें हैं जो आपको अपने माइंड में रखनी है इनविटेशन को प्रिपेयर करते हुए। इनविटेशन 50 वर्ड्स में कंप्लीट करना होता है, first thing. Second thing, grammatical error और स्पेलिंग एरर को अवॉइड करना है। थर्ड थिंग, ओवर राइटिंग और कटिंग ना हो। Fourth thing that W H question के जो हमारे फैमिली के जो क्वेश्चंस हैं उनके कंप्लीट आंसर हमें यहाँ पर देने होते हैं। एक अच्छा इनविटेशन वो ही माना जाता है। नेक्स्ट थिंग, मैंने जैसे name of the host, name of the event ये ऐसा करके मेंशन किया ना, ऐसे मेंशन नहीं करना है। कभी आप एग्जाम में भी इस तरह से मेंशन कर दिए तो हाईलाइट किया गया है कि मैंने यहाँ पर क्या-क्या मेंशन किया है।
वुडन पेंसिल या किसी डिफरेंट कलर के पेन का यूज़ नहीं करना है। सिंपल ब्लू बॉल पेन और ब्लू जेल पेन का ही यूज़ करना है। किसी तरह के सिग्नेचर इनविटेशन में नहीं किए जाते हैं और ना ही किसी इमेज का इसमें आपको यूज़ करना है। आपकी प्रैक्टिस के लिए one more question. DPS Model Town Delhi school का एनुअल फंक्शन है, उसके लिए कार्ड फॉर्म में invitation डिज़ाइन करना है। उसमें स्पेशल चीफ गेस्ट का नेम भी मेंशन करना है। समझते हैं किस तरह से इसको डिज़ाइन किया जाएगा। बेटर होगा इस आंसर को स्टेप बाय स्टेप आप सेल्फ ही समझ लें। मैं समझाता हूँ, वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी। बस चीफ गेस्ट को कैसे मेंशन करना होता है यह मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। After events detail, events detail के मेंशन करने के बाद honourable education minister Annapurna Devi has kindly consented to be the chief guest, इस तरह से मेंशन कर दिया जाता है। बाकी चीज़ें सब सेम है। I hope आपको समझ आया होगा। अब ये तो हमारा कंप्लीट होता है कार्ड फॉर्म का invitation. अब लेटर फॉर्म में फॉर्मल invitation कैसे डिज़ाइन किया जाता है, it means जो ये अन्नपूर्णा देवी हैं इनको इनवाइट करने के लिए किस तरह से लेटर डिज़ाइन किया जाएगा, आगे क्वेश्चन की हेल्प से समझते हैं। सबसे पहले सेंडर एड्रेस मेंशन करते हैं, DPS Model Town Delhi. Afterwards एक लाइन को स्किप करना है, डेट एक्सपेंडेड फॉर्म में 12 अप्रैल 2023, अप्रैल कोई भी मंथ होगा उसकी फुल स्पेलिंग मेंशन करनी होगी। आफ्टरवर्ड्स एक लाइन फिर से स्किप करेंगे, Annapurna Devi education minister Delhi, receiver name, address और डेजिग्नेशन के साथ उसको मेंशन करना होता है। Then subject to invite as a chief guest, subject eye catchy होना चाहिए, शॉर्ट होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। एक लाइन फिर से स्किप करेंगे, salutation madam, we are glad to inform you that the school is organising its annual function on 25th April at 6 p.m. in school premises. We wish to invite you as a chief guest. Please accept our invitation and oblige us. इस तरह से हमारा कंटेंट कंप्लीट होता है। कंटेंट में इवेंट और इवेंट से related details, date, time, venue उनको मेंशन करना होता है। आफ्टरवर्ड्स लेफ्ट हैंड पर ही एक लाइन फिर से स्किप करेंगे, complimentary close, your sincerely, sender's name और designation principal DPS and address Model Town Delhi and phone number nine four double one cross cross cross, और इसको भी फिर बॉक्स में एनक्लोज कर देना होता है। इस तरह से हमारा लेटर फॉर्म का invitation डिज़ाइन हो जाता है। नेक्स्ट वीडियोस में इनफॉर्मल invitation को डिज़ाइन करना और साथ ही साथ invitation के रिप्लाइज, एक्सेप्टेंस और रिफ्यूज़ल को डिज़ाइन करना सीखेंगे। Stay in touch. Next videos के लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल कर दिए जाएंगे।
आज की क्लास में बस इतना ही। अगर कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट में राइट करें। आज की वीडियो अगर डिज़र्व करती है लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और Early Birds Class पर अगर आप नए हैं तो विद द बेल आइकन इसे सब्सक्राइब भी करें। So wish you all the very best for your class 12। God bless you all.